नेदर। लोग इसको माइनक्राफ्ट के हेल के नाम से जानते हैं और इसका काम है लोगों के हार्डकोर के वर्ल्ड को खत्म करना, क्योंकि हम लोग को यहाँ पर कदम कदम पर ही खतरा मिलता है और उन्हें पार करने के बाद थकने पर हम लोग आराम भी नहीं कर सकते। बट आज हम लोग सर्वाइव करने वाले हैं पूरे के पूरे हंड्रेड डेज एक नेदर के अंदर, वो भी इन हार्डकोर। और हम लोग का गोल होने वाला है दोनों बॉसेस को डिफीट करके इलाइट्रा लाना। और इतने सारे चैलेंजेस के बाद हम लोग इस वर्ल्ड में हंड्रेड डेज तक सर्वाइव कर भी पाए या फिर नहीं, वो तो आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। बाकी अगर आप चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। Now enjoy the video. Alright guys, तो ये है अपना नेदर, जो कि हमेशा की तरह बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है एंड अपना स्पॉन तो उससे भी ज्यादा डेंजरस है। भाई हम लोग स्पॉन ही एक ऐसी जगह पर हुए हैं जहाँ पर आते भाई हम लोग को पार्कोर करना पड़ेगा और एक हल्की सी भी चूक हम लोग सीधे लावा में जा सकते हैं एंड अपनी ये जर्नी यहीं पर ही खत्म हो सकती है। बट हम लोग भी प्रो हैं तो हम लोग अपना रास्ता खुद से बनाते हैं एंड इजिली पार्कोर कर करके यहाँ से निकलने लगते हैं। और भाई कहीं कहीं पर तो रास्ता ढूंढने में काफी ज्यादा दिक्कत आ रही थी, लिटरली पूरा घूम के जाना पड़ रहा था। बट जैसे तैसे हम लोग थोड़ा बहुत आगे बढ़ते हैं और आगे चलकर तो बिल्कुल ही रास्ता बंद हो जाता है, तो हम लोग थोड़े बहुत ब्लॉक्स तोड़ते हैं एंड फाइनली इस वाली बायोम से निकल जाते हैं। एंड यहाँ से निकलने के बाद भी हम लोग की कंफ्यूजन खत्म नहीं हुई थी एंड अब हम लोग स्टक हो चुके थे, पता भी नहीं है आगे कहाँ जाना है। बट फिर हम लोग को दिख जाती है वॉप्ड फॉरेस्ट बायोम, जहां से हम लोग को वुड मिल सकती है। तो हम लोग का नेक्स्ट गोल तो सेट हो गया था वहां पर जाने का, पर जाना कैसे था नो आइडिया। बट फिर भी हम लोग आगे बढ़ना स्टार्ट करते हैं एंड अपने हाथों से ही पत्थरों को तोड़ तोड़ के आगे बढ़ते हैं। एंड फिर थोड़े बहुत पत्थर तोड़ने के बाद फाइनली नहीं, वहां पर नहीं पहुंचते, कहीं और पे ही निकल आए थे हम लोग। फिर हम लोग दोबारा से कुछ पत्थर को तोड़ते हैं और इस बार तो मेरा हाथ ही दर्द कर गया। बट फाइनली अब हम लोग वॉप्ड फॉरेस्ट में पहुंच चुके थे और यहाँ आने के तुरंत बाद ही मैं यहाँ पर थोड़े बहुत वुड कट करता हूँ और फिर क्राफ्ट करता हूँ एक क्राफ्टिंग टेबल एंड उसमें सारे के सारे वुडन टूल्स को भी क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड now अब हम लोग के पास बेसिक टूल्स तो आ चुके थे, जिसका मतलब है हम लोग थोड़े बहुत काम कर सकते हैं, जैसे कि वुड तोड़ना। तो हम लोग थोड़े बहुत वुड तोड़ते हैं, बट हम लोग ज्यादा देर तक इन वुडन टूल्स के साथ नहीं रह सकते। हम लोग को अपने आप को अपग्रेड करना होगा, जिसके लिए हम लोग को चाहिए होगा स्टोन, जो कि हम लोग को अपने स्पॉन पॉइंट पर मिल सकता है। तो हम लोग दोबारा से वहीं पर आ जाते हैं एंड यहाँ आकर हम लोग फटाफट से थोड़े बहुत स्टोन माइन करते हैं एंड अपने सारे के सारे टूल्स को अपग्रेड करते हैं स्टोन के टूल्स में। और स्टोन के टूल्स के बाद बारी होती है आर्मर की, क्योंकि देख रहे हो ये पिगलिन हम लोग के पीछे कैसे पड़े हुए हैं और इन लोगों से बचने के लिए हम लोग को गोल्ड का आर्मर तो बनाना ही होगा। बट उससे भी पहले एक और बड़ी प्रॉब्लम थी फूड की, जिसको सॉल्व करने के लिए हम लोग थोड़े बहुत ज़ॉम्बीफाइड पिगलिन्स को मारते हैं और उनके रॉटन फ्लैश से फाइनली अपनी भूख को मिटाते हैं। और अब हम लोग को अपना आर्मर बनाना था, तो हम लोग स्टार्ट कर देते हैं गोल्डन नगेट्स को माइन करना। हम लोग थोड़े बहुत गोल्डन नगेट्स कलेक्ट करते हैं और फिर जैसे ही मेरे पास थोड़े बहुत गोल्ड इंगट कलेक्ट हो पाते हैं, मैं तुरंत ही उनसे गोल्ड का हेलमेट बना लेता हूँ, ताकि हम लोग एटलीस्ट पिगलिन से तो बच जाएं। बाकी फिर गोल्ड के हेलमेट के बाद हम लोग दोबारा से स्टार्ट कर देते हैं गोल्डन नगेट्स माइन करना एंड इस बार भाई हम लोग काफी सारे गोल्डन नगेट्स माइन कर लेते हैं। और गोल्डन नगेट्स को माइन करते करते मेरे को मिल जाता है एक फोर्ट्रेस। हालांकि हम लोग को यहाँ पर जाना तो नहीं चाहिए, बट हम लोग यहाँ बिना किसी वेपन और आर्मर के आ जाते हैं, क्योंकि हम लोग का प्लान था यहाँ से थोड़ी बहुत लूट कलेक्ट करना, जिसके लिए तो कोई वेपन नहीं लगता। तो हम लोग यहाँ से थोड़ी बहुत चेस्ट लूटते हैं और यहाँ पर हम लोग को अपने फर्स्ट आयरन एंड डायमंड्स भी मिल जाते हैं, वो भी तीन तीन। और इन्हें पाने के बाद तो भाई हम लोग काफी ज्यादा खुश थे, बट हम लोग अपनी खुशी को कंट्रोल कर कर यहाँ से निकल जाते हैं, क्योंकि हम लोग नहीं चाहते कि हम लोग का सफर इतनी जल्दी यहाँ पर खत्म हो। बाकी फिर बाहर आने के बाद हम लोग दोबारा से गोल्डन नगेट्स को माइन करने लगते हैं। और जितने में मैं गोल्ड माइन कर रहा था उतने में मेरे दोस्त ने अलग ही पंगे ले लिए थे इन पिगलिन से। भाई सारे के सारे पिगलिन इसके पीछे पड़े हुए थे और पूछने पर कहता है ये मेरे गोल्ड कलेक्ट करने का तरीका है। वैसे ये प्लान मेरे को उसका मस्त लगता है, क्योंकि गोल्ड के साथ साथ हम लोग को फूड भी मिल जाएगा। तो मैं भी इन पिगलिन्स को मारने लगता हूँ और इन लोग को मारते मारते मेरी एक्स टूट जाती है। बट हम लोग को काफी सारा गोल्ड और फूड मिल गया था, बट फिर भी भाई ये लोग आना बंद नहीं कर रहे थे। ये लोग तो भाई आते जा रहे थे एंड इस बार तो भाई ये कुछ ज्यादा ही आ गए थे। बट जो भी कहो भाई इन लोग को मारने में भी हम लोग को काफी ज्यादा मजा आ रहा था और लूट मिलती है फ्री की अलग से। बाकी फिर काफी सारे पिगलिन्स को मारने के बाद हम लोग को तुरंत ही एक बैशन भी मिल जाता है। एंड जाना तो हम लोग को यहाँ पर भी नहीं चाहिए, बट हम लोग भी डरते थोड़ी है किसी से, हम लोग चले जाते हैं। और वैसे ये बैशन थोड़ा था भी अजीब सा, पता नहीं भाई पुणे में लावा लावा था, इसलिए गलती तो हम लोग एक भी नहीं कर सकते। तो हम लोग संभल संभल कर इन पिगलिन्स को मारने लगते हैं एंड स्टार्ट कर देते हैं इस बैस्टन को लूटना। हम लोग को थोड़ा बहुत आयरन मिलता है और यहाँ पर गोल्ड ब्लॉक्स भी होते हैं जिनको माइन करने के लिए मैं एक आयरन की पिकैक्स भी बना लेता हूँ। एंड हम लोग के पास गोल्ड भी इनफ हो गया था तो हम लोग अपने गोल्ड के आर्मर को भी कंप्लीट कर लेते हैं। बाकी फिर दोबारा से लग जाते हैं बैस्टन को लूटने में। एंड भाई यहाँ पर हम लोग को काफी क्रेजी क्रेजी लूट मिलती है, डायमंड के pickaxe, netherite scrap, ancient debris और बहुत सारे गोल्ड ब्लॉक। बहुत ही मस्त हम लोग को यहाँ से लूट मिल जाती है। एंड थोड़े बहुत गोल्ड ब्लॉक इन लोगों ने छुपा भी रखे थे तो हम लोग उनको भी ढूंढ के निकाल लेते हैं। और इस बैस्टन में काफी सारा स्टोन भी होता है तो हम लोग यहाँ से काफी सारा स्टोन भी माइन करते हैं। एंड स्टोन माइन करने से हम लोग का फायदा भी होता है, हम लोग को काफी सारे फ्री के गोल्ड ब्लॉक्स भी मिल जाते हैं। और इसी बैस्टन के पास में हम लोग को काफी सारा एरिया भी क्लियर मिल जाता है जहां पर हम लोग अपने आगे के बिल्ड कर सकते हैं। तो हम लोग यहीं पर ही रुकने का डिसाइड कर लेते हैं। और इस जगह को परमानेंट अपना करने के लिए हम लोग यहाँ पर थोड़ी बहुत क्राफ्टिंग टेबल, फर्नेस और चेस्ट वगैरह भी लगा देते हैं। और फिर हम लोग को थोड़े बहुत वुड की जरूरत होती है तो हम लोग आ जाते हैं वुड कट करने के लिए। एंड हम लोग यहाँ से काफी सारी वुड भी कलेक्ट कर लेते हैं। और वैसे वुड तो मैंने कलेक्ट करी थी अपने हाउस को बिल्ड करने के लिए, बट हाउस से पहले हम लोग को जरूरी है कि हम लोग अपना एक फूड का फार्म बना लें। तो हम लोग उसकी तैयारी में लग जाते हैं, थोड़े बहुत साइन बोर्ड बनाते हैं, ट्रैप डोर बनाते हैं, फेंस गेट क्राफ्ट करते हैं, हॉपर क्राफ्ट करते हैं एंड फिर चले जाते हैं अपना फूड फार्म बिल्ड करने के लिए। और इसको बिल्ड करना तो भाई बहुत ही ज्यादा ईजी था, बट जो हार्ड टास्क था वो था इन हॉगलिन को इस फार्म के अंदर ले जाना। और ये लोग तो भाई आ ही नहीं रहे थे, बार बार भाई आधे रास्ते तक आते थे एंड वापस चले जाते थे। बड़ी मुश्किल से भाई हम लोग यहाँ पर इनको अंदर ला पाते हैं। और पहली बार में तो मेरा दोस्त ही अंदर गिर जाता है, बट वो तो सही है भाई बच जाता है। तो हम लोग ऐसे ही करके थोड़े बहुत होगलिन्स को लाते हैं एंड एक बार तो भाई ये हॉगलिन मेरे को ही उठाकर फेंक देता है। लिटरली वन हार्ट पर बचा था मैं। बट फाइनली गाइस अभी अपना फूड फार्म बनकर तैयार हो गया है। एंड ये देखने में जितना सिंपल आपको लग रहा है उतना ही सिंपल इसका मैकेनिज्म भी है। बस हम लोग को यहाँ पर इन हॉगलिन्स को ब्रीड करना है एंड जो छोटे छोटे बच्चे आएंगे वो फेंस गेट में फंस नहीं पाएंगे और नीचे गिर जाएंगे। और यहाँ पर आने के बाद जब ये लोग बड़े होंगे तो अपने आप ही लावा में जल जाएंगे एंड हम लोग को मिल जाएगा बहुत ही सारा फूड। बाकी अब फूड फार्म के बाद बारी होती है अपने हाउस बिल्ड करने की, जिसके लिए हम लोग को काफी सारा एरिया क्लियर करना था।
तो हम लोग लग जाते हैं एरिया क्लियर करने के लिए एंड काफी सारा एरिया भी क्लियर कर लेते हैं। और आप देख सकते हो भाई काफी सारा हम लोगों ने यहाँ पर एरिया क्लियर कर लिया है एंड इतना तो इनफ रहेगा हाउस बिल्ड करने के लिए। बाकी अब हम लोग को हाउस को बिल्ड करने के लिए थोड़ा बहुत सामान चाहिए था, तो हम लोग आ जाते हैं, थोड़े बहुत वुड कलेक्ट करते हैं, बेसेल्ट कलेक्ट करते हैं एंड स्टोन कलेक्ट करते हैं और फिर लोकेशन पर वापिस आकर फाइनली बिल्ड कर लेते हैं अपना नेदर का मस्त वाला हाउस। ऑलराइट गाइस, तो अभी अपना हाउस बनकर तैयार हो चुका है एंड मेरे को तो भाई ये काफी ज्यादा मस्त लग रहा है। नेदर की तरह भाई हम लोग का हाउस भी बिल्कुल खतरनाक वाली फील दे रहा है, मतलब कि लग रहा है भाई ये नेदर के लिए हाउस बना है। बाकी अंदर से भी देख सकते हो, अंदर से तो भाई ये काफी ज्यादा छोटा है क्योंकि हम लोग को यहाँ पर बेड वगैरह तो लगाने नहीं है, इसलिए मैंने स्टोरेज के लिए थोड़े बहुत चेस्ट लगा दिए हैं एंड अपने छोटे मोटे काम करने के लिए क्राफ्टिंग टेबल एंड फर्नेस भी लगा दिए हैं। बाकी ये जो बीच का एरिया देख रहे हो यहाँ पर हम लोग बिल्ड कर लेंगे अपना इंचेंटिंग के लिए सेटअप, अगर कर पाए तो, वैसे कोशिश तो पूरी करेंगे। बाकी एक चीज है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो कि रास्ता है इस वर्ल्ड से फ्री होने का, वो है ये पोर्टल। वैसे अभी तो हम लोग नहीं जा सकते क्योंकि हम लोग सिर्फ एक ही बार जा सकते हैं, वो भी एंडर ड्रैगन को मारने के लिए। बट इस पोर्टल को लाइट अप करने के बाद अपना हाउस भाई काफी ज्यादा मस्त लग रहा है। इस हाउस के लिए एक लाइक तो बनता है और आप लोग इसको कमेंट में रेट भी कर सकते हो आपको ये कैसा लगा। बाकी हाउस को बिल्ड करने के बाद बारी होती है तैयारी करने की एंडर ड्रैगन को मारने की, जिसके लिए हम लोग को ब्लेज चाहिए होगी। तो हम लोग चले जाते हैं एक फोर्ट्रेस की तरफ एंड फोर्ट्रेस में आके हम लोग को सबसे पहले नेदर वॉर्ड मिलती है, तो हम लोग उसको कलेक्ट कर लेते हैं एंड फिर आ जाते हैं ब्लेज के स्पॉनर के पास। एंड हम लोग डायरेक्टली इन ब्लेजेस से फाइट नहीं ले सकते, इसलिए हम लोग उसके स्पॉनर को कवर कर देते हैं एंड फिर स्टार्ट करते हैं छुप छुप के इनसे फाइट लेना। और ऐसे करके हम लोग अपनी फर्स्ट ब्लेज रॉड भी कलेक्ट कर लेते हैं एंड फिर हम लोग एक स्पॉनर के पास में रूम बना लेते हैं जहां पर ये ब्लेज आती जा रही थी एंड हम लोग उनको तुरंत ही मारते जा रहे थे। एंड ये स्ट्रेटेजी हम लोग की बहुत बढ़िया तरीके से वर्क करती है एंड हम लोग काफी सारी ब्लेज रॉड भी कलेक्ट कर लेते हैं। और फिर इन ब्लेज रॉड कलेक्ट करने के बाद हम लोग इस फोर्ट्रेस से निकलते हैं। बट निकलते वक्त हम लोग को इतना तो समझ में आ गया था कि हम लोग गोल्ड के आर्मर के साथ ड्रैगन को तो नहीं मार सकते, हम लोग को अपने आप को अपग्रेड करना होगा। इसलिए हम लोग घर पर आके अपने गोल्ड के आर्मर को हील करते हैं एंड दोबारा से निकल जाते हैं एक बैस्टियन की तलाश में, क्योंकि बैस्टियन से हम लोग को काफी तगड़ी लूट मिल सकती है। एंड फिर थोड़ी देर के बाद हम लोग को एक बैस्टियन मिल भी जाता है, तो हम लोग ब्रिज ब्लॉक करके जाने लगते हैं। और सबसे पहले हम लोग को यहाँ पर ब्रूट पिगलिन मिलते हैं, बट वो तो अपनी जान खुद ही कूद कर दिए जा रहे थे। और इस बात का फायदा उठाकर हम लोग इस बैस्टियन में आ जाते हैं एंड फटाफट से यहाँ के सारे गोल्ड उठाते हैं एंड स्टार्ट कर देते हैं यहाँ की चेस्ट को लूटना। और यहाँ की चेस्ट से हम लोग को ठीक ठाक सी लूट मिल जाती है। और फिर हम लोग को बीच वाला मेन ट्रेजर लूटना था, जिसके लिए हम लोग पहले मैग्मा क्यूब के स्पॉनर को तोड़ते हैं, यहाँ के सारे के सारे मैग्मा को निपटाते हैं और यहीं पर मेरी स्वॉर्ड भी टूट जाती है। बट लक देखो भाई मेरा, इस चेस्ट से मेरे को डायमंड की स्वॉर्ड मिल जाती है, वो भी मेंडिंग के साथ। अब तो टूटने का डर ही नहीं है। बाकी फिर यहाँ का जितना भी गोल्ड होता है हम लोग उस सबको भी निकाल लेते हैं और फिर आ जाते हैं इस बैस्टियन की दूसरी साइड। बट यहाँ पर तो ये पिगलिन हम लोग का पहले से इंतजार कर रहे थे, कुछ ज्यादा पिगलिन होते हैं यहाँ पर, बट हम लोग भी भाई इन सबको निपटा देते हैं और फिर इस साइड की भी सारी चेस्ट को लूट लेते हैं एंड जो थोड़े बहुत गोल्ड ब्लॉक लोगों ने छुपा रखे थे हम लोग उन सारे को भी निकाल लेते हैं। और फिर फाइनली इस बैस्टियन को पूरी तरीके से लूटने के बाद यहाँ से निकल जाते हैं। एंड इस बैस्टियन को लूटने के बाद हम लोग के पास इनफ आयरन इंगट तो आ गए थे अपने आर्मर को अपग्रेड करने के लिए, बट हम लोग डिसाइड करते हैं हम लोग ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग का मेन गोल तो है डायमंड में अपग्रेड करना, उसके लिए आयरन क्यों ही वेस्ट करने, इसलिए सिर्फ हम लोग बेसिक टूल्स बनाते हैं आयरन के एंड थोड़ी एक्स्ट्रा सेफ्टी मिल जाए इसके लिए सिर्फ हम लोग दो ही आर्मर के पीस बनाते हैं, जिससे कि प्रोटेक्शन भी मिल जाए एंड आयरन भी कम वेस्ट हो। और एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए हम लोग शील्ड भी बना लेते हैं। एंड now अब हम लोग रेडी हो गए थे एक लंबे सफर पर निकलने के लिए, क्योंकि अब हम लोग का गोल होने वाला है सीधा ही डायमंड का आर्मर, और उसके लिए हम लोग को काफी सारे बेस्टन भी लूटने पड़ सकते हैं और उसमें पता भी नहीं कितना टाइम लगने वाला है। बट इस सब की टेंशन करे बिना हम लोग आगे की साइड बढ़ने लगते हैं। थोड़ी बहुत ब्रिजिंग करनी पड़ती है, बट फिर हम लोग को बेस्टन तो नहीं बट एक फोर्ट्रेस मिल चुका था और फोर्ट्रेस की चेस्ट से भी हम लोग को काफी सारे डायमंड मिल सकते हैं, इसलिए हम लोग अंदर आ जाते हैं। और यहाँ पर हम लोग को नेदर वॉर्ड मिलते हैं, हम लोग उसको कलेक्ट करते हैं। और वैसे पता नहीं भाई मैं क्यों ही कलेक्ट कर रहा था, कुछ भी काम नहीं आया ये मेरे। बट एनीवेज फिर मेरे को कुछ काम की चेस्ट मिलती है जिसके अंदर से मेरे को काफी ठीक ठाक से डायमंड भी मिल जाते हैं। पूरे के पूरे सात डायमंड मिल गए थे एक ही फोर्ट्रेस से। ये फोर्ट्रेस तो हम लोग के लिए काफी लकी था। बट फिर इस फोर्ट्रेस को लूटने के बाद हम लोग आ जाते हैं एक बेस्टन के अंदर, और ये बेस्टन भी भाई कुछ ज्यादा अजीब था, पूरे में लावा लावा था। बट सच बताऊं तो इस लावा का एडवांटेज हम लोग को मिला था। ये पिगलिन्स बेचारे आ ही नहीं पा रहे थे लावा को क्रॉस करके, जिसकी वजह से मैं यहाँ पर इजीली सारी की सारी चेस्ट को लूट लेता हूँ। और यहाँ से भी हम लोग को काफी सही लूट मिली थी। बट फिर मेरे दोस्त को मिल जाती है एक डायमंड की लेगिंग्स, और मेरे आते ही भाई ये छुपा लेता है, पता नहीं भाई कैसे ही दोस्त है। बट एनीवेज फिर हम लोग उस बेस्टन से निकलकर दूसरे बेस्टन में आते हैं और इस बेस्टन का सारा का सारा खजाना ओपन में रखा हुआ था। तो हम लोग फटाफट से ब्लॉक लगाकर ऊपर चढ़ते हैं एंड स्टार्ट कर देते हैं इस सारे के सारे ट्रेजर को लूटना। और वैसे हाँ, एक पिगलिन बचाने भी आया था ट्रेजर को, जो कि मेरे दोस्त को नीचे भी गिरा देता है। बट अच्छे दोस्त होने के नाते मैं उसकी आखिरी इच्छा पूरी करना चाहता था, इसलिए मैं गोल्ड लूटता रहता हूँ। हाँ वो बात अलग है कि वो भी बच जाता है। बट फिर इसी की खुशी में हम लोग कुछ और चेस्ट लूटते हैं और इस चेस्ट से मेरे को मिलता है लोड स्टोन। और फिर हम लोग को अच्छी वाली चेस्ट चाहिए थी जिसके लिए हम लोग को इन पिगलिन से लड़ना होगा। तो मैं इनको बजाने लगता हूँ एंड ये लोग भी भाई खत्म ही नहीं हो रहे थे, एक के बाद एक आते ही जा रहे थे। बट मैं भी भाई इन सारों को खत्म करने के बाद ही यहाँ की चेस्ट को हाथ लगाता हूँ और यहाँ की चेस्ट से भी हम लोग को काफी कमाल की लूट मिल जाती है। और फिर यहाँ की सारी लूट करने के बाद हम लोग इस बेस्टन से निकल जाते हैं और सोल स्पीड की मदद से दूसरे बेस्टन पर तुरंत पहुंच भी जाते हैं। और वैसे इसी सोल स्पीड की वजह से मैं यहाँ पर मरते मरते भी बचा, लिटरली लावा पूल में गिर गया था मैं। बट फिर अपने आप को मैं थोड़ा बहुत हील करता हूँ एंड फिर ब्लॉक लगाकर जाने लगता हूँ बेस्टन पे। और बेस्टन पर हम लोग के स्वागत के लिए ये पिगलिन्स खड़े होते हैं, बट हम दोनों मिलकर इन्हीं की आरती उतार देते हैं। नाउ फिर हम लोग यहाँ की चेस्ट लूटते हैं, स्पॉनर तोड़ते हैं एंड आ जाते हैं मेन ट्रेजर लूटने के लिए। एंड ये ट्रेजर तो भाई बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। हम लोग आए तो थे डायमंड की तलाश में, बट हम लोग के यहाँ पर डायमंड का आर्मर ही मिल जाता है। और फिर इसकी दूसरी साइड आकर भी हम लोग यहाँ की चेस्ट लूटते हैं एंड फिर हम लोग एक और बेस्टन पर आते हैं। और ऐसे करके भाई मैंने कई सारे बेस्टन लूटे हैं, मैं उन सबको तो नहीं दिखाने वाला, बट हाँ उन सारी की सारी चेस्टों की लूट दिखा देता हूँ। और ये वही चेस्ट है जिसके अंदर से हम लोग को मस्त मस्त लूट मिली है। कोई कोई चेस्ट तो बहुत ही बेकार थी, मैंने तो उसको मोन्टाज में रखा भी नहीं। और फिर बहुत देर तक बहुत सारे बेस्टन में भटकने के बाद वापिस जब हम लोग इस ब्रिज पर आते हैं एकदम से मजा ही आ गया, क्योंकि हम लोग बिल्कुल ही टायर्ड हो गए थे बेस्टन को ढूंढते ढूंढते, बट लूटने में बहुत मजा आता था। एंड गाइज अब आप देख सकते हो हम लोगों ने अभी तक जितनी भी बेस्टन और फोर्ट्रेस लूटे हैं ये सारी उस सब की लूट है। और हम लोग गए तो आर्मर के डायमंड के लिए थे, बट हम लोग को डायमंड के आर्मर ही मिल गए। और साथ में उसको नेदराइट में कन्वर्ट करने के लिए काफी सारे नेदराइट इंगट, एशियन डेब्रिस और नेदराइट स्क्रैप भी मिल गए। बट ये इनफ बिल्कुल भी नहीं थे। इसका मतलब है हम लोग को और भी एशियन डेब्रिस को ढूंढने जाना होगा, बट उसके लिए भी मैंने पहले से प्लानिंग कर रखी थी। मैंने बेस्टन से बहुत सारी स्टिंग कलेक्ट करी थी जिसके मैं बहुत सारे बेड बनाता हूँ और ये बेड सोने के लिए तो बिल्कुल भी काम नहीं आने वाले, बल्कि फोड़ने के काम आने वाले हैं। एंड फिर एक बार फिर से हम लोग गियर अप हो जाते हैं और फिर अपने घर के पास में नीचे की साइड डिग डाउन करने लगते हैं एशियन डेब्रिस को ढूंढने के लिए। और आप लोग यकीन नहीं करोगे, मैं पहले ही बेड ब्लास्ट करता हूँ एंड पहले बेड से हम लोग को दो दो एशियन डेब्रिस भी मिल जाते हैं। मैं फटाफट से उनको कलेक्ट करता हूँ, कुछ और बेड को ब्लास्ट करता हूँ और बहुत सारे एशियन डेब्रिस कलेक्ट कर लेता हूँ। और इनफ डेब्रिस कलेक्ट करने के बाद मैं उनको स्मेल्टिंग पर लगाता हूँ और उनके इंगट बनाकर फाइनली अपने डायमंड के आर्मर को कन्वर्ट कर लेता हूँ नेदराइट आर्मर में। और नेदराइट के आर्मर के बाद बारी होती है एंडर ड्रैगन को मारने की, जिसके लिए मैं एंडर पर्ल कलेक्ट करता हूँ पिगलिन से ट्रेड कर कर। और अब हम लोग के पास इनफ रिसोर्सेज भी आ गए थे एंडर ड्रैगन को खत्म करने के लिए, जिसका मतलब है कि अब हम लोग ओवरवर्ल्ड में जा सकते हैं। और मैं तो भाई बहुत ही एक्साइटेड भी था, तो मैं तुरंत ही ओवरवर्ल्ड में आ जाता हूँ। और यहाँ आने के बाद तो थोड़ी मन को शांति सी मिली थी, बट हम लोग ज्यादा मस्ती में नहीं आते, सीधे आई ऑफ एंडर क्राफ्ट करते हैं एंड चले जाते हैं स्ट्रॉन्ग होल्ड की तलाश में। एंड थोड़ी देर के बाद हम लोग की आई ऑफ एंडर जमीन में जाने लगी थी, तो हम लोग सीधे ही डिग डाउन करने लगते हैं एंड फिर फाइनली एंट्री लेते हैं स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर। एंड यहाँ पर स्वागत के लिए क्रीपर खड़ा हुआ था, बट वो हम लोग का ज्यादा कुछ कर नहीं पाता। और फिर हम लोग एंड पोर्टल को ढूंढने लगते हैं और रास्ते में मेरे को एक चेस्ट मिलती है जिसके अंदर से मेरे को आयरन इंगट मिल जाते हैं और इसकी मेरे को जरूरत भी थी एक बकेट बनाने के लिए। और फिर मेरे को एक लाइब्रेरी मिल जाती है, इसकी भी हम लोग को जरूरत थी क्योंकि यहाँ से हम लोग काफी सारी बुक्स कलेक्ट कर सकते थे जो कि हम लोग को इंचेंटिंग के सेटअप में मदद करेंगी। और फिर हम लोग के यहाँ पर चेस्ट मिलती है, हम लोग उनको लूटते हैं एंड दोनों लाइब्रेरी के हम लोग दोनों चेस्टों को लूट लेते हैं। एंड फिर हम लोग को मिल जाता है एंड पोर्टल, बट इस पोर्टल को लाइट अप करने से पहले मैं एक बेड लगाता हूँ एंड यहाँ पर अपना रिस्पॉन पॉइंट सेट कर लेता हूँ। और गाइस सेवेंटी सिक्स डेज में पहली बार ऐसा था कि हम लोग एक बेड पर लेटे थे, फिर भी डे स्किप नहीं कर पाते। बट एनीवेज फिर हम लोग पोर्टल को एक्टिवेट करते हैं एंड चले जाते हैं एंड के अंदर। और एंड में आने के बाद हम लोग सबसे पहले यहाँ के सारे के सारे क्रिस्टल्स को फोड़ते हैं और फिर बजाने लगते हैं एंडर ड्रैगन को। वेट, ये कौन सी क्लिप लगा दी मैंने, इसमें तो हम पिटते नजर आ रहे हैं। यस, ये सही क्लिप है। हाँ, तो बजाने लगते हैं हम एंडर ड्रैगन को एंड उसको हम लोग भाई काफी सारा डैमेज दे देते हैं। बट ये लास्ट टाइम पर मेरे को धक्का देकर खुद भी उड़ जाता है, बट ये बचने वाला तो नहीं था। मेरा दोस्त इसको क्रॉसबो से मारकर फाइनली फ्री कर देता है एंड को। एंड भाई हम लोगों ने काफी दिनों के बाद इस एंडर ड्रैगन को मारा था, तो इसको मारने में भी भाई काफी ज्यादा मजे आए थे। और वैसे मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, बट ये ईजी तो अभी भी था हम लोग के लिए। बाकी फिर हम लोग को थोड़ी बहुत एक्सपी मिलती है, हम उसको कलेक्ट कर लेते हैं। और फिर हम लोग को जाना था इलाइट्रा लेने के लिए, जिसके लिए मैं एंडरमैन को मारकर एंडर पर्ल कलेक्ट करता हूँ और फिर चले जाते हैं इलाइट्रा की तलाश में एंड सिटी की तरफ। और जहाँ पर हम लोग स्पॉन हुए थे वहीं पर पास में हम लोग को एक एंड सिटी भी दिख जाती है, तो हम लोग फटाफट से एंडर पर्ल कर करके उस एंड सिटी पर पहुंच जाते हैं और यहाँ की चेस्ट लूटते हैं, जहाँ से हम लोग को काफी सारे डायमंड मिलते हैं। और इस एंड सिटी वाली चेस्ट में तो हम लोग को काफी तगड़े डायमंड के आर्मर मिल जाते हैं। मेंडिंग एंड प्रोटेक्शन लगी थी भाई उनमें, हम उन सबको ले लेते हैं एंड फाइनली अपनी इलाइट्रा को भी कलेक्ट कर लेते हैं। और एक इलाइट्रा से तो हम लोग का काम नहीं चलने वाला, तो हम लोग दूसरी इलाइट्रा के लिए निकल जाते हैं। एंड थोड़ी देर चलने के बाद हम लोग को एक और एंड सिटी भी मिल जाती है और उसमें हम लोग सीधे ही एंड शिप पर आ जाते हैं। सबसे पहले यहाँ की दोनों चेस्ट को लूटते हैं एंड फाइनली इलाइटा भी निकाल लेते हैं। और इलाइटा लेने के बाद हम लोग वापस आ जाते हैं एंड में, और हम लोग यहाँ से ड्रैगन एग लेना भूल गए थे, बट इस बार ले लेते हैं एंड फिर फाइनली एंड कर देते हैं इस वर्ल्ड को। बट हम लोग के हंड्रेड डेज अभी भी खत्म नहीं हुए थे, तो हम लोग घर पर जाने के लिए यहीं पर ही एक पोर्टल बनाते हैं और चले जाते हैं इस पोर्टल में। एंड भाई ये पोर्टल हम लोग के घर के जस्ट पास में खुला था, आप देख सकते हो ये अपना एंड वाला पोर्टल एंड ये अपना फूड फार्म। और फिर घर पर आने के बाद हम लोग बुक सेल्फ बनाते हैं, इंचेंटिंग टेबल बनाते हैं और उन सबको प्लेस कर कर अपना इंचेंटिंग का सेटअप भी कंप्लीट कर लेते हैं। बट इंचेंटिंग के लिए हम लोग के पास लैपिस नहीं थी, उसका जुगाड़ हम लोग को करना पड़ेगा। बट उससे भी पहले हम लोग को बीकन बनाना है, उसके लिए हम लोग को चाहिए होंगे विदर हेड। तो हम लोग अपने घर के पास वाले फोर्ट्रेस में आ जाते हैं। बट ये फोर्ट्रेस भाई इतना गंदा था, यहाँ पर विदर स्पॉन ही नहीं हो रहे थे, बहुत कम विदर स्पॉन होते हैं। और उनको मारने के बाद मेरे को पता चल गया था अगर हम लोग यहाँ रुके तो हम लोग को काफी दिन लग जाएंगे विदर हेड कलेक्ट करने में, क्योंकि यहाँ पर स्पॉन भी बहुत कम होते हैं एंड हम लोग के पास लूटिंग की स्वॉर्ड भी नहीं है। इसलिए हम लोग एक दूसरे वाले फोर्ट्रेस में आ जाते हैं। एंड ये फोर्ट्रेस भाई काफी सही था, यहाँ पर विदर जल्दी जल्दी स्पॉन हो रहे थे, जिसकी वजह से हम लोग इनको जल्दी जल्दी मार पा रहे थे। एंड थोड़ी देर में हम लोग को हमारा फर्स्ट विदर स्केलेटन हेड भी मिल जाता है। और फिर थोड़ी देर और इन विदर स्केलेटन की कुटाई करने के बाद हम लोग को दूसरा हेड एंड तीसरा हेड भी मिल जाता है। एंड तीनों हेड मिलने के बाद मैं बिना टाइम वेस्ट करे एक टनल बनाता हूँ एंड फाइनली स्पॉन कर देता हूँ विदर को। और इस विदर से हम लोग लड़ भी बहुत दिनों के बाद रहे थे एंड लड़ भी ऊपर से नेदर में रहे थे, जिसकी वजह से हम लोग को बहुत ही ज्यादा डिफिकल्टी आई। लिटरली भाई हम लोग को ये बहुत ही ज्यादा डैमेज दे रहा था, बट हम लोग भी भाई बार बार हील करके कम बैक करते हैं एंड इसको बो से काफी ज्यादा डैमेज देते हैं और जैसे तैसे इसको हाफ हार्ट पर ले आते हैं। और इसकी हाफ हेल्थ करने के बाद तो हम लोग तुरंत ही इस पर स्वॉर्ड लेकर कूद जाते हैं एंड इसको काफी सारा डैमेज देते हैं। बट ये भी भाई आखिरी टाइम पर मेरे को बहुत ही बुरा लपेटता है, जिसकी वजह से मैं तो इसका एंड नहीं कर पाया, बट मेरा दोस्त इसको भी मार देता है एंड हम लोग को मिल जाता है हम लोग का नेदर स्टार। बट इस नेदर स्टार से हम लोग बीकन नहीं बना सकते क्योंकि हम लोग के पास एक भी ग्लास नहीं है और उसे लेने के लिए हम लोग को दोबारा से ओवरवर्ल्ड में जाना होगा। और वैसे देखा जाए हम लोग का जो गोल था दोनों बॉसेस को डिफीट करके इलाइटा लाना, वो हम लोगों ने नवासी डेज के अंदर ही कर दिया है। एंड मेरे ख्याल से अब हम लोग ओवरवर्ल्ड जा सकते हैं और वहां से आइटम्स को ला भी सकते हैं, क्योंकि मेन गोल तो हम लोग के कंप्लीट हो ही गए हैं। इसलिए हम लोग एक बार फिर से आ जाते हैं ओवरवर्ल्ड में। और यहाँ आने के बाद हम लोग को बहुत सारे आइटम कलेक्ट करने थे, इसलिए मैं सल्कर बॉक्स बनाता हूँ एंड लग जाता हूँ रिसोर्सेज को कलेक्ट करने के लिए। और हम लोग को अपने नेदर को भी ट्रांसफॉर्म करना है, उसके लिए भी मैं कुछ रिसोर्सेज ओवरवर्ल्ड से ले जाने वाला हूँ। इसलिए मैं सबसे पहले स्टोन माइन करता हूँ, बहुत सारे एमिथिस्ट ब्लॉक माइन करता हूँ और अपने आर्मर को इंचेंट करने के लिए लैपिस भी माइन कर लेता हूँ। और लैपिस माइन करते करते मेरे को फ्री के डायमंड मिले थे और वैसे मेरा कोई प्लान नहीं था इनको ढूंढने का, मैं इसलिए काफी ऊपर माइन कर रहा था, बट फिर भी ये मेरे को मिल जाते हैं। और अपने नेदर को ट्रांसफॉर्म करने के लिए मैं थोड़े बहुत ग्रास ब्लॉक कलेक्ट करता हूँ एंड बहुत सारी डर्ट भी कलेक्ट कर लेता हूँ और फिर वापस नेदर में आकर स्टार्ट कर देता हूँ अपने नेदर को ट्रांसफॉर्म करना। और इस ट्रांसफॉर्मेशन की तो भाई मैं कोई भी मॉन्टेज वगैरह नहीं बनाने वाला, क्योंकि लास्ट में मैं आपको एक मस्त वाला टूर दूंगा, इसलिए वेट करो थ्री सेकंड का, थ्री टू one. Alright guys, तो अभी मैंने नेदर को ट्रांसफॉर्म कर लिया है और देखोगे तो हम लोग के आर्मर भी चमक रहे हैं क्योंकि हमने अपने आर्मर को भी इंचेंट कर लिया है और काफी मस्त मस्त इंचेंटमेंट भी हम लोग को यहाँ पर मिल गई। और वैसे अब तो इसका कोई फायदा है नहीं, बट फिर भी मस्त लग रहा था। बट एक चीज इससे भी मस्त है जो कि है अपना नेदर। इसको मैंने ट्रांसफॉर्म कर दिया है एंड ऐसा लग रहा है किसी ओवरवर्ल्ड के हिस्से को नेदर में लाकर रख दिया है। बहुत ही मस्त भाई ये लग रहा है। वैसे बिल्ड तो हम लोगों ने कुछ भी नहीं करा, ये अपना पुराना वाला फूड फार्म जिसकी वजह से भाई हम लोग को फूड की दिक्कत बिल्कुल भी नहीं हुई इस वर्ल्ड में। बाकी अब तो हम लोग को वुड की भी दिक्कत नहीं होने वाली क्योंकि हर जगह हम लोगों ने यहाँ पर ट्री लगा दिए और ऐसा नहीं भाई आगे आगे साइड लगाए हैं। मैंने अपने हाउस के चारों साइड मस्त वाली फेंसिंग एंड बहुत सारे ट्री भी प्लांट कर दिए हैं और ग्रास ब्लॉक भी लगा दिए हैं जिससे कि ये सारी की सारी डर्ट भी ग्रास ब्लॉक में कन्वर्ट हो जाएगी। बाकी काम तो बस हम लोग का एक ही बचा है जो कि है अपने बीकन को बनाना। उसके लिए ग्लास मैंने स्मेल्ट कर लिए हैं तो मैं फटाफट से उससे एक बीकन बनाता हूँ एंड जितने भी मेरे पास ब्लॉक्स होते हैं मैं उन सबको निकाल कर फाइनली अपने बीकन को भी बना लेता हूँ। एंड अभी अपना बीकन बन तो गया है बट ये एक्टिवेट नहीं हुआ है क्योंकि ऊपर के साइड यहाँ पर ब्लॉक्स लगे हुए हैं। तो मैं उसको तोड़ने के लिए चला जाता हूँ एंड ऊपर के सारे ब्लॉक्स को तोड़ देता हूँ, बस बेडरॉक नहीं। और वैसे बेडरॉक से ये बीकन की रेज रुकती भी नहीं है। एंड now अब हम लोग का बीकन भी एक्टिवेट हो गया है जिससे कि हम लोग रीजन और स्ट्रेंथ की पावर ले लेते हैं क्योंकि स्ट्रेंथ इस नेदर में बहुत काम आने वाली है। बाकी कुछ काम आप लोग भी कर सकते हो जैसे कि इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। मैं चला, बाय।